मुझे सुई नहीं लगवानी, मुझे सुई नहीं लगवानी। हेलो दोस्तों, Siita ki kahani में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, ये है सीता की बहन गीता का घर। यहाँ पर गीता अपनी बेटी डिंकी के साथ सो रही है। तो चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होने वाला है। तभी डिंकी का मुर्गा कुकड़ू को जोर जोर से बोलने लगता है। हाँ, लगता है दिन निकल आया, चलो मैं उठ जाती हूँ। हाँ, क्या हुआ कुकड़ू को, तुझे भूख लगी है? लुक, अभी मैं तेरे लिए दाना लेकर आती हूँ। मम्मी ने दाना नहीं दिया आज। <laughs> कोई बात नहीं, मैं दाना लेकर आ जाती हूँ। मेरा प्यारा कुकड़ू को रोज मुझे सुबह सवेरे जगाता है। ये ले, ढेर सारा दाना लाई हूँ, साला खा ले अच्छे से, ठीक है ना? और कुकड़ू को जल्दी जल्दी दाना खाने लगता है। <laughs> कितने प्यारे हो कुकड़ू को तुम, मेरे सबसे अच्छे दोस्त। मुझे भी भूख लगी है, चलो मैं मम्मी को बोलती हूँ जल्दी से मुझे चाय नाश्ता बना कर दे दे। मम्मी, मम्मी उठिए। हाँ, अरे क्या हुआ डिंकी, क्या कह रही हो तुम? आज मेरी तबीयत खराब है, मैं नहीं उठ पाऊंगी। अरे मम्मी, तुम्हें तो बहुत तेज बुखार हुआ है, पापा भी शहर गए हुए हैं, मम्मी को कौन हॉस्पिटल लेकर जाएगा? चलो मैं सीता मासी को बुला लाती हूँ, ये ठीक रहेगा। सीता मासी मम्मा को हॉस्पिटल ले जाएगी। तभी यहाँ पर सीता आ रही होती है। <laughs> अच्छा है मैं सुबह सवेरे ही आ गई, अब गीता के साथ शॉपिंग करने जाऊंगी। गीता, गीता कहाँ हो तुम? सीता मासी, मम्मी तो बीमार हो गई है, उन्हें बहुत तेज बुखार है, वो तो बिस्तर से उठ भी नहीं पा रही। हाँ सीता, सीता तुम आई हो क्या? माफ करना, आज मैं तुम्हारे साथ शॉपिंग नहीं जा सकती। अरे शॉपिंग को छोड़ो, तुम मेरे साथ जल्दी से हॉस्पिटल चलो। क्या हॉस्पिटल? लेकिन मुझे तो चक्कर आ रही है, और फिर डिंकी भी तो घर में अकेली है, वो कैसे रहेगी? तभी यहाँ पर सोनल और स्वीटी भी आ जाती हैं। अरे गीता मासी, डिंकी हमारे पास रहेगी। हाँ मम्मी, आप हॉस्पिटल चले जाइए, मैं यहाँ सोनल स्वीटी के साथ ले लूँगी। हम अच्छे से घर का ख्याल रखेंगे, आप जाकर दवाई ले आए। अरे मेरी समझदार बेटी, तुम्हारा शुक्रिया डिंकी, तुम अच्छे से घर पर रहना, मैं जल्दी ही हॉस्पिटल से दवाई लेकर आ जाऊंगी। चलो सीता दीदी, अब हम चलते हैं। मेरी तबीयत तो आज कुछ ज़्यादा ही खराब है, मुझसे चला भी नहीं जा रहा, लेकिन जाना तो होगा। हाँ चलो गीता, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ, हम पैदल नहीं जाएंगे, हम रिक्शे से जाएंगे।
और कुछ देर बाद सीता और गीता हॉस्पिटल पहुंच जाती हैं। सीता दीदी, मुझसे चला नहीं जा रहा और यहाँ तो पेशेंट की लाइन लगी है। अरे कोई बात नहीं गीता, तुम यहाँ बेंच पर लेट जाओ आराम से, जब तुम्हारी बारी आएगी तो चलेंगे डॉक्टर के पास। मुझे तो बहुत चक्कर आ रही है, मैं यहाँ बेंच पर लेट जाती हूँ। आप सही कह रही हैं। हाँ हाँ गीता, मैं हूँ तुम्हारे पास, तुम आराम से लेट जाओ, मैं जाकर डॉक्टरनी जी से बात करती हूँ। डॉक्टरनी जी, डॉक्टरनी जी। अरे सीता, क्या हुआ, तुम्हारी भी तबीयत खराब है क्या? रुको दो मिनट, अभी डॉक्टरनी जी दूसरे पेशेंट को देख रही हैं। और ये कौन है तुम्हारे साथ? ये मेरी बहन गीता है और मेरी नहीं गीता की ही तबीयत खराब है डॉक्टरनी जी। अच्छा तो ये बात है, गीता की तबीयत खराब है। खैर कोई बात नहीं गीता, तुम थोड़ी देर यहाँ बेंच पर लेट जाओ, अभी डॉक्टरनी जी दूसरे पेशेंट को इंजेक्शन लगा रही हैं। क्या कहा, इंजेक्शन? कहीं डॉक्टरनी जी मुझे तो इंजेक्शन नहीं लगाएंगी ना? मुझे बहुत डर लगता है इंजेक्शन लगवाने से। देखो मैं तो गोलियां ही खा लूँगी। <laughs> अरे इतनी बड़ी होकर तुम सुई से डरती हो। चलो कोई बात नहीं, तुम अपना नंबर आने का इंतजार करो, तब तक यहाँ आराम करो तुम। अरे क्या कर रही हो चांदनी, तुम्हें सुई तो लगवानी होगी, ये तुम्हारे लिए और तुम्हारे होने वाले बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना? जल्दी से सुई लगवा लो तुम। नहीं, मैं सुई नहीं लगवाऊंगी डॉक्टरनी जी। क्या हर बार सुई लगवा लो, सुई लगवा लो, आप मुझे कोई गोली दे दो, मैं तो वही खा लूंगी। अरे कैसी बातें कर रही हो चांदनी, देखो तुम्हारी डिलीवरी होने वाली है और सुई तो तुम्हें लगवानी ही पड़ेगी। देखो मैं बिल्कुल आराम से सुई लगाऊंगी, ठीक है ना? तुम चिंता मत करो, अब जल्दी से सुई लगवा लो। अरे डॉक्टरनी जी देखो धीरे से लगाना, आ कितनी जोर से सुई लगा रही हैं आप। <laughs> देखा हो गया ना, तुम बिना चांदनी। अरे ठीक है, अब मैं चलती हूँ, अगले महीने फिर से आऊंगी। पता नहीं कब तक मुझे सुई लगवानी होगी। अरे सीता मैम साहब, आप भी आई हैं, क्या हुआ है आपको? जल्दी से नेक्स्ट पेशेंट आ जाइए। हाँ हाँ अभी बुलाकर लाती हूँ मैं। अरे सीता, तुम्हारी बहन गीता की बारी आ गई, चलो इसे अंदर लेकर चलो। गीता उठो जल्दी से, डॉक्टर ने बुला रही है। हाँ अभी चलती हूँ, मुझे तो बड़े चक्कर से आ रहे हैं। अरे गीता क्या हुआ है तुम्हें, चलो यहाँ पर आराम से बैठ जाओ। मुझे सुबह से सर में दर्द है, चक्कर से आ रही हैं और बुखार भी है, सब कुछ घूम रहा है जैसे, ऐसा लगता है कि भूकंप आया है। अच्छा तो ये बात है, चलो तुम्हें अच्छे से चेकअप करना होगा, तुम ना आराम से लेट जाओ। हाँ हाँ डॉक्टर जी देखिए क्या हुआ है आखिर मुझे, मुझे तो बड़ी टेंशन हो रही है। <laughs> अरे घबराने की कोई बात नहीं है, आंखें खोलो।
अरे तुम्हारी आंखें तो एकदम पीली पड़ गई हैं। हाँ लगता है तुम्हें पीलिया हुआ है। मुंह खोलो जरा। आ, अरे बड़ा मुंह खोलो जरा, जीभ बाहर निकालो। अरे क्या मुंह के अंदर बैठकर मेरा चेकअप करेगी डॉक्टर जी? मुंह खोला तो हुआ है। आ, हाँ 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 ठीक है ठीक है, चलो मैं तुम्हारा पेट भी देख लेती हूँ, शायद तुमने कुछ उल्टा सीधा खाया होगा। हम्म हम्म। अरे तुम्हारी जीभ भी बिल्कुल एकदम से ऐसी सफ़ेद सी हो गई है जैसे तुम्हें पी लिया हुआ है। अरे पेट में, हाँ हाँ पेट में भी गड़बड़ दिख रही है मुझे तो। पता नहीं क्या क्या उल्टा सीधा खाती हो तुम भी गीता। मैंने देखा था कल तुम्हें चाट पकौड़े की रेहड़ी पर। अरे हाँ हाँ, ये तो इसकी पुरानी आदत है डॉक्टरनी जी, इसे दो तीन सुइयां इकट्ठी लगा दीजिए। <laughs> अरे नहीं नहीं, बस एक ही सुई लगानी पड़ेगी, तभी गीता अच्छे से ठीक हो जाएगी। अरे कैसी बातें कर रही है डॉक्टरनी जी, मैं कोई सुई वुई ना लगवाऊंगी। तुम चुपचाप बैठ जाओ, ठीक है ना? सुई तो तुम्हें लगवानी होगी। जब देखो चाट पकौड़े उल्टी सीधी चीजें खाती हो तुम, तभी बीमार पड़ती हो। नहीं मैं बता दे रही हूँ, मैं सुई नहीं लगवाने वाली। देखो डॉक्टरनी जी, मुझे गोली दे दो, नहीं तो मैं भाग जाऊंगी अपने घर। अरे अब तो तुमसे चला नहीं जा रहा था और अब तो भागने की बातें कर रही हो। चुपचाप लेट जाओ, ठीक है ना? बाकी के पेशेंट भी इंतजार कर रहे हैं गीता। ना मैं सुई नहीं लगवाऊंगी डॉक्टरनी जी, जाइए आप। मैं तो बताई दे रही हूँ, सुई ना लगवाने वाली मैं। अरे कैसी बातें कर रही हो तुम, ऐसे नहीं मानोगी। बचपन में भी ऐसा ही करती थी तुम। रुको अभी बताती हूँ। अरे अरे क्या कर रही है सीता दीदी? अरे अरे मुझे छोड़ो छोड़ो, क्या कर रही हो? चुप रहो तुम, ठीक है ना? और आराम से सुई लगवा लो, जल्दी से सुई लगा दो डॉक्टरनी जी। ये तो इसका बचपन का ड्रामा है, सुई के नाम से ऐसे ही सबको परेशान करती है ये लड़की। अब लगा दो इसे जोर से सुई, ठीक है ना? हमेशा चाट पकौड़ी खाकर बीमार होती है। <laughs> हाँ हाँ ठीक है, मैं सुई लगा देती हूँ। आ, अरे चुप हो जाओ गीता, बस देखो लग गई सुई। अरे कितनी जोर से सुई लगा दी, मुझे तो बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है। <laughs> अब बस करो, तुम जल्दी ही ठीक हो जाओगी, ठीक है ना? चलो अब उठकर बैठ जाओ। <laughs> आपने बहुत अच्छा किया जैसे सुई लगा दी। अभी ये अच्छे से मानेगी आपके पास। हमेशा उल्टा सीधा खाना तो इसके बचपन की आदत है। आखिर मैं इसकी बड़ी बहन हूँ, अच्छे से जानती हूँ। <laughs> चलो अब उठ भी जाओ, लेटी रहोगी क्या? चलो उठ जाओ अब। <laughs> अरे दीदी, आखिर आपने मुझे सुई लगवा ही दी। चलो कोई बात नहीं, अब डॉक्टर ने जी से पूछो कोई गोली दवाई भी खानी है या बस हो गया।
हाँ हाँ ठीक है, तुम यहाँ खड़ी रहो, मैं अभी जाकर डॉक्टरनी जी से बात कर लेती हूँ। डॉक्टरनी जी, कोई दवाई भी खानी है क्या गीता को? हाँ हाँ ये सारी गोलियाँ ले जाओ, इसे पाँच दिन तक गोलियाँ खानी है, सुबह दोपहर शाम, ठीक है ना? अच्छे से टाइम पर दवाइयाँ ले, इसे पी लिया हुआ है और उल्टे सीधे बाहर की चीज़ें खाना बंद कर दे। हाँ हाँ डॉक्टरनी जी, मैं अच्छे से टाइम पर दवाई दूंगी गीता को और बाहर की कोई चीज़ नहीं खाने दूंगी। यह लो गीता तुम्हारी दवाइयाँ। हाँ चलिए दीदी, आपने आखिर मुझे सुई लगवा ही दी। दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching, bye bye दोस्तों।